नमस्कार कक्षा दसवीं के प्रिय छात्रों, Prakalp Fun with Hindi में आपका स्वागत है। आज हम स्पर्श के पद्य भाग में से आत्मत्राण कविता पर चर्चा करेंगे। इसकी रचना रविन्द्रनाथ ठाकुर ने की है और इसका हिंदी रूपांतरण आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किया है। यह कविता वास्तव में एक प्रार्थना है। हमेशा प्रार्थना में ईश्वर से कुछ ना कुछ मांगा जाता है, धन दौलत, शांति, ऐश्वर्य। लेकिन यह कविता बाकी प्रार्थनाओं से बहुत अलग है। ये किस प्रकार अलग है, चलिए कविता की ओर बढ़ते हैं। मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन भी जरूर दबाइए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूं आपको उसकी खबर मिलती रहे। कविता है आत्मत्राण और इसके कवि हैं रविंद्रनाथ ठाकुर। विपदाओं से मुझे बचाओ, यह मेरी प्रार्थना नहीं, केवल इतना हो करुणामय, कभी न विपदा में पाऊँ भय। पहले कठिन शब्दों के अर्थ देख लें। विपदा का अर्थ है मुश्किलें, कठिनाई, संकट। करुणामय ईश्वर के लिए आया है। विपदाओं से मुझे बचाओ, यह मेरी प्रार्थना नहीं। कवि ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, मैं यह प्रार्थना नहीं करता कि आप मुझे मुश्किलों से बचाएँ। केवल इतना हो करुणामय, हे ईश्वर, मैं बस यह चाहता हूं कि कभी न विपदा में पाऊँ भय, मैं संकट का सामना करने से डर ना जाऊँ। कवि के कहने का तात्पर्य है कि जीवन में कठिनाइयाँ तो अवश्य आएँगी। ऐसे समय में वे उनसे बचने की प्रार्थना करने के बजाय उनका निडरता पूर्वक सामना करने का गुण पाने की प्रार्थना करते हैं। दुख ताप से व्यथित चित्त को ना दो सांत्वना नहीं सही, पर इतना होवे करुणामय, दुख को मैं कर सकूँ सदा जय। कठिन शब्दों के अर्थ: व्यथित, दुखी, सांत्वना, तसल्ली। अब पद्यांश का अर्थ, दुख ताप से व्यथित चित्त को ना दो सांत्वना नहीं सही। कवि आगे कहते हैं कि हे ईश्वर, जब मेरा मन दुख दर्द से भरा हो तो उस समय आप मुझे मनाने के लिए, मेरा दुख कम करने के लिए तसल्ली ना भी दो तो कोई बात नहीं, मैं अपना दुख सह लूँगा।
पर इतना होवे करुणामय, हे प्रभु, हे ईश्वर, उस समय बस मुझ पर इतनी कृपा करना कि दुख को मैं कर सकूँ सदा जय। मैं अपने बल पर उन दुखों पर हमेशा जीत पा सकूँ। कवि के कहने का मतलब है कि कवि ईश्वर से सांत्वना यानी तसल्ली की, अपने दुख दर्द को ईश्वर के साथ बांटने की चाह नहीं रखते। वे अपने बलबूते पर दुख दर्द का सामना करते हुए उस पर जीत पाना चाहते हैं। कोई कहीं सहायक ना मिले तो अपना बल पौरुष ना हिले। हानि उठानी पड़े जगत में, लाभ अगर वंचना रही तो भी मन में ना मानो क्षय। पौरुष का अर्थ है शक्ति, वीरता। वंचना का अर्थ है धोखा और क्षय का अर्थ है हार। अब समझते हैं, कोई कहीं सहायक ना मिले। कवि प्रार्थना करते हैं कि हे प्रभु, संकट के समय यदि मेरा मददगार कोई ना हो, मेरी सहायता करने वाला कोई मुझे ना मिले, तो अपना बल पौरुष ना हिले। ऐसे समय में भी मेरी शक्ति, मेरी वीरता बनी रहे, मैं कमजोर ना पड़ जाऊँ, घबरा ना जाऊँ। हानि उठानी पड़े जगत में, लाभ अगर वंचना रही। यदि इस संसार में मुझे लोग धोखा दें और उसके कारण मुझे हानि उठानी पड़े, तो भी तो भी मन में ना मानूं क्षय, तो भी मैं कमजोर ना पड़ूं, मैं जीवन में हार मानकर बैठ ना जाऊँ। कवि वास्तव में कहना चाहते हैं कि सहायक के ना मिलने पर भी वे अपनी शक्ति बनाए रखना चाहते हैं। वे इस संसार द्वारा धोखा दिया जाने पर भी विचलित नहीं होना चाहते। अपने मन में शक्ति भरते हुए वे जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं। मेरा त्राण करो अनुदिन तुम, यह मेरी प्रार्थना नहीं, बस इतना होवे करुणामय, तरने की हो शक्ति अनामय। पहले कठिन शब्दों के अर्थ देख लेते हैं। त्राण यानी रक्षा, अनुदिन यानी हर रोज, अनामय यानी रोग मुक्त, स्वस्थ। अब समझते हैं। मेरा त्राण करो अनुदिन तुम, यह मेरी प्रार्थना नहीं। कवि कहते हैं कि हे ईश्वर, मैं यह प्रार्थना नहीं कर रहा कि तुम हर रोज मेरी रक्षा करो, मुझे खुद अपना सहारा देते रहो। बस इतना होवे करुणामय, मेरी आपसे बस यही प्रार्थना है कि तरने की हो शक्ति अनामय, मुझमें हर कष्ट से, हर संकट से उबरने की शक्ति भर दो। मुझे रोग मुक्त रखो ताकि अपने आप से मुझमें कठिनाइयों को पार करने की शक्ति आ जाए।
कवि के कहने का तात्पर्य है कि वे ईश्वर से यह नहीं चाहते कि वे कवि की रक्षा करें। कवि बस इतना चाहते हैं कि ईश्वर उनके अंदर इतनी शक्ति भर दें कि वे अपने कष्टों से उबर पाएँ। कष्टों को सहने की शक्ति अपने आप ही उनके मन में बनी रहे। मेरा भार अगर लघु करके ना दो सांत्वना नहीं सही, केवल इतना रखना अनुनय, वहन कर सकूँ इसको निर्भय। सांत्वना का अर्थ है तसल्ली, अनुनय यानी विनय पूर्वक प्रार्थना, वहन करना यानी उठाना। अब समझते हैं, मेरा भार अगर लघु करके ना दो सांत्वना नहीं सही। कवि ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, मेरा भार यानी मेरे दुख दर्द को तुम कम ना करो, कोई बात नहीं। तुम मेरी सहायता करने के विचार से मुझे तसल्ली ना भी दो, कोई बात नहीं। केवल इतना रखना अनुनय, आपसे विनय पूर्वक बस यही प्रार्थना है कि वहन कर सकूँ इसको निर्भय, इस दुख दर्द का भार निडर होकर उठा सकूँ, यानी बिना डरे मैं अपने दुखों का सामना करता रहूँ। कवि कहना चाहते हैं कि यदि ईश्वर उनका दुख दर्द कम करने के लिए उन्हें सांत्वना ना दें तो भी कोई बात नहीं। वे बस यही प्रार्थना करते हैं कि उनमें ईश्वर निडरता भर दें, जिसके सहारे वे अपना दुख दर्द सहन कर सकें। नत शिर होकर सुख के दिन में, तब मुख पहचानूं छिन छिन में, दुख रात्रि में करे वंचना, मेरी जिस दिन निखिल मही, उस दिन ऐसा हो करुणामय, तुम पर करूँ नहीं कुछ संशय। कठिन शब्दों के अर्थ देख लें। नत यानी झुका हुआ, छिन छिन यानी हर पल हर क्षण, निखिल यानी सारी पूरी, मही का अर्थ है पृथ्वी और संशय का अर्थ है संदेह। अब समझते हैं, नत शिर होकर सुख के दिन में, कवि प्रार्थना करते हैं कि मैं सुख के पलों में भी आपके सामने यानी ईश्वर के सामने अपना सिर झुकाना चाहता हूं। तब मुख पहचानूं छिन छिन में, और हर क्षण हर पल आपके अस्तित्व को पहचानना चाहता हूं, आपकी उपस्थिति का एहसास करना चाहता हूं, सुख के पलों को आपकी कृपा का फल मानना चाहता हूं। दुख रात्रि में करे वंचना मेरी जिस दिन निखिल मही, जब मेरे जीवन में दुख रूपी रात हो, यानी मैं चारों तरफ अंधेरे से घिरा रहूँ, चारों तरफ दुख दर्द से घिरा रहूँ और सारी दुनिया मुझे धोखा दे, मुझे पीड़ा दे, तो भी उस दिन ऐसा हो करुणामय।
हे ईश्वर, उस पल में भी मुझमें ऐसी शक्ति दो, ऐसा धैर्य दो कि तुम पर करूँ नहीं कुछ संशय। मैं आप मैं आप पर कोई संदेह ना करूँ। मैं अपने दुख को अपना पाऊँ और यह ना सोचूं कि यह दर्द मुझे आपने दिया है। आपके प्रति मेरी भक्ति, मेरी आस्था हमेशा बनी रहे। इस कविता के अंतिम पद्यांश में कवि ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि सुख के पलों को वे ईश्वर का वरदान समझ पाएँ। सुख का अनुभव करते हुए वे इस बात को भूल ना जाएँ कि सुख के पल ईश्वर की ही then है। वे अपने दुख में भी ईश्वर के प्रति आस्था बनाए रखना चाहते हैं। वे इस सोच को अपने दिमाग से दूर रखना चाहते हैं कि शायद ईश्वर ने ही उन्हें दुख दिए हैं। सुख और दुख तो जीवन में आते जाते रहते हैं। कभी कभी दोनों समय ईश्वर पर अपना विश्वास बनाए रखना चाहते हैं। इस कविता में ईश्वर से रक्षा की प्रार्थना ना करते हुए कवि अपनी रक्षा स्वयं करने की शक्ति की प्रार्थना करते हैं।
प्रिय छात्रों, आशा है आपको कविता समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई शंका, कोई संदेह हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। अब मैं विदा लेना चाहती हूँ। नमस्कार।